नमस्कार देसी ठेका पर आप देख रहे हैं जरूरी पांच मतलब दिन भर की पांच ऐसी खबर हैं जो आपको जानने जरूरी है आज के हमारी पहली खबर है कि ट्रम्प पर बेन लगाने के बाद ट्विटर को हुआ लगभग पांच मिलियन डॉलर का नुकसान डूनाल ट्र इसका उपयोग हिंसा फैलाने में कर सकते हैं इसके बाद ट्विटर के शेयर्स में लगातार गिरावट देखने को मिली और अभी तक ट्विटर के शेयर 12.3 प्रतिशत तक गिर चुके हैं जिसके कारण लगभग 5 बिलियन डॉलर तक का घाटा ट्विटर को जेलना पड़ा हा है हमारी अगली खावार एकिवे ज्यानिकों ने की नई आकाष टंगा की खोज यूरोबियन सउधर्न ऑब्जर वेटोरी की रिशर्चर्स ने नई आकाषगंगा की खोज की है ऐसा पहली बार हुआ है जब कोई नई आकाष गंगा खोजी गई है मुछ करताओं को कहना ह कि आईडी बाइस निन्यानवे नाम की इसा काश गंगा का गठन तब हुआ था जब हमारा ब्रह्मांड केवल 4.3 मिलियन वर्ष पुराना था कोल गया सेजेक्शन के कारण यायकाश गंगा लगातार अपने अंत की और बढ़ रही है अगर हम इसकी दूरी की बात करें तो इसके प्रकाश को धरती तक पहुँचने में लगबग 9 अरफ प्रकाश वर्ष लगते हैं हमारी अगली और बड़ी खबार है कि चीन में फिर से लगाया गया लॉगडाउन कोरोना के बाद से चीन लगातार दावा कर रहा है कि उसने इस महामारी पर काबू पा लिया है लेकिन एक बार फिर से चीन में लॉगडाउन की स्थिती देखने को मिली है और उसने अपने ब journaling लगा दिया छीन के लेंग फिंग नमक शेहर में कड़ा लग लगाया गया है और स्वेहर्वासिएंड को हफ्ते भर होम क्वारेंट कारेंटायं रहने के लिए कह गया है कुछ दिनों पहले ही चीन के हेवई प्रांत के कई शेहरों में ऐसा ही लोग्डाउन लगाया गया था ये ख़बर बताने का हमारा मकसद सिर्फ यही है कि वैक्सीन आने की खुशी में लापरवाही ना बरतें और कोरोना संबंधी सभी सावधानिया बरतना ना भूलें हमारी अगली खवारे की संसद ये पैनल में बोर्ड परिक्षा देने वाले विद्यार्थियों को पहले ही प्रश्ण बैंक देने का सुझाओ दिया गया क्योंकि कोरोना के कारण पढ़ाई में बाधा आई है इसलिए उन्हें प्रश्ण बैंक दिया जाना चाहिए जिससे सभी परिक्षा की तैयारी आसानी से कर सके तो ये थी आज की पांच जरूरी खबर हैं ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं अग भूलें हमसे जोड़े रहने के लिए हमें फॉलो और सब्सक्राइब कर लें कल फिर होगी यहीं पर मुलाकात तब तक के लिए चलता हूं